आज़ादी का जोश कभी कम न होने देंगे। आज़ादी का जोश कभी कम न होने देंगे। जब भी ज़रूरत पड़ेगी, देश के लिए जान लुटा देंगे। देश के लिए जान लुटा देंगे, क्योंकि भारत हमारा देश है। क्योंकि भारत हमारा देश है और अब दोबारा इस पर कोई आँच ना आने देंगे। अब दोबारा इस पर कोई आँच ना आने देंगे। गणतंत्र दिवस भारत का एक राष्ट्रीय पर्व है, जो प्रति वर्ष 26 जनवरी को मनाया जाता है। इसी दिन सन 1950 को भारत सरकार अधिनियम 1935 को हटाकर भारत का संविधान लागू किया गया था। एक स्वतंत्र गणराज्य बनने और देश में कानून का राज स्थापित करने के लिए संविधान को 26 नवंबर सन उन्नीस सौ उनचास को भारतीय संविधान सभा द्वारा अपनाया गया और 26 जनवरी सन 1950 को इसे एक लोकतांत्रिक सरकार प्रणाली के साथ लागू किया गया था। 26 जनवरी को इसलिए चुना गया था क्योंकि सन 1930 में इसी दिन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने भारत को पूर्ण स्वराज्य घोषित किया था। 26 जनवरी राष्ट्रीय पर्वों की श्रृंखला में एक महान पर्व है। 26 जनवरी सन उन्नीस सौ उनतीस। इस दिन अखिल भारतीय कांग्रेस के लाहौर में पंडित जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में हुए अधिवेशन में सर्वसहमति से यह निर्णय लिया गया था कि पूर्ण स्वराज्य प्राप्त करना ही हमारा मुख्य ध्येय है। नेहरू की अध्यक्षता वाले अधिवेशन के इस प्रस्ताव पूर्ण स्वराज्य को कांग्रेस का मुख्य लक्ष्य घोषित किया गया। प्रस्ताव में कहा गया था कि अगर अंग्रेजी हुकूमत 26 जनवरी 1930 तक भारत को उसका प्रभुत्व नहीं देती है तो भारत खुद को स्वतंत्र घोषित कर देगा। कांग्रेस ने 26 जनवरी की तारीख को पूर्ण स्वराज घोषित किया था। पूर्ण स्वतंत्रता के समर्थन में देश भर में 26 जनवरी सन 1930 को तिरंगे के साथ जुलूस निकाले गए और सभाएँ की गई। इसमें प्रस्ताव पास कर पूर्ण स्वतंत्रता न मिलने तक स्वतंत्रता आंदोलन जारी रखने की प्रतिज्ञा की गई। अंततः 15 अगस्त सन उन्नीस सौ सैंतालीस को हमारा देश स्वतंत्र हो गया।
भारत के स्वतंत्र हो जाने के बाद संविधान सभा की घोषणा हुई। संविधान सभा, जिसका उद्देश्य भारत के संविधान का मसौदा तैयार करना था, उसने अपना पहला सत्र 9 दिसंबर 1946 को आयोजित किया। अंतिम सत्र 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को समाप्त हुआ। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की अध्यक्षता में गठित समिति द्वारा तैयार भारतीय संविधान को लागू करने की तिथि को लेकर काफ़ी विचार विमर्श किया गया। अंततः 26 जनवरी सन 1950 को इसे लागू कर दिया गया। इस दिन भारत में प्रजातांत्रिक शासन की घोषणा की गई। डॉक्टर अंबेडकर द्वारा निर्मित भारतीय संविधान में 22 भाग, सात अनुसूचियाँ तथा तीन सौ पचानवे अनुच्छेद हैं। संविधान में स्पष्ट किया गया है कि भारत समस्त राज्यों का संघ होगा। देश के सभी नागरिकों को समान अधिकार दिए गए। संविधान हमारी आन है, संविधान हमारी आन है, तिरंगा हमारी शान है, हिंदुस्तान हमारी जान है और हिंदुस्तान पे जान हमारी कुर्बान है। संविधान हम सबकी पहचान है, इसको शत शत प्रणाम है, इसको शत शत प्रणाम है, क्योंकि यह हम सबका अभिमान है। क्यों छब्बीस जनवरी को भारत के राष्ट्रपति द्वारा दिल्ली के लाल किले पर भारतीय ध्वज फहराया जाता है। छब्बीस जनवरी को हमारे देश की राजधानी में बहुत सारे आकर्षक करने वाले और मन मोह लेने वाले कार्यक्रम किए जाते हैं। देश की राजधानी दिल्ली को किसी दुल्हन की तरह सजाया जाता है। दिल्ली में बड़ी धूमधाम से परेड निकाली जाती है। देश के कोने कोने से लोग दिल्ली में छब्बीस जनवरी की परेड देखने के लिए दिल्ली आते हैं। दिल्ली में बड़ी ही धूमधाम से अस्त्र शस्त्र का प्रदर्शन होता है। छब्बीस जनवरी के दिन राष्ट्रपति की सवारी बड़ी ही धूमधाम से निकाली जाती है और बहुत से मनमोहक कार्यक्रम का आयोजन किया जाता है। देश के हर कोने में जगह जगह छब्बीस जनवरी को मनाया जाता है। कई तरह के कार्यक्रम आयोजित किए जाते हैं। छब्बीस जनवरी का यह त्यौहार केवल भारत द्वारा ही मनाया नहीं जाता, बल्कि दुनिया भर में निवास कर रहे प्रत्येक भारतवासी द्वारा मनाया जाता है। इस दिन भारत के राष्ट्रपति द्वारा भारतीय राष्ट्र ध्वज को फहराया जाता है और इसके बाद सामूहिक रूप में खड़े होकर राष्ट्रगान गाया जाता है। फिर राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा को सलामी दी जाती है।
इस अवसर पर हर साल राजपथ पर एक भव्य परेड इंडिया गेट से राष्ट्रपति भवन तक राजधानी नई दिल्ली में आयोजित की जाती है। इस भव्य परेड में भारतीय सेना के विभिन्न रेजिमेंट, वायुसेना, नौसेना आदि सभी भाग लेते हैं। इस समारोह में भाग लेने के लिए देश के सभी हिस्सों से राष्ट्रीय कैडेट कोर व विभिन्न विद्यालयों के बच्चे आते हैं। समारोह में भाग लेना एक सम्मान की बात होती है। बलिदानों का सपना जब सच हुआ, बलिदानों का सपना जब सच हुआ, देश तभी आज़ाद हुआ। आज सलाम करें उन वीरों को, आज सलाम करें उन वीरों को, जिनकी शहादत से ये भारत गणतंत्र हुआ, जिनकी शहादत से ये भारत गणतंत्र हुआ। वैसे तो हमारा देश पंद्रह अगस्त सन उन्नीस सौ सैंतालीस को अंग्रेज़ों के चंगुल से आज़ाद हो गया था, परंतु इस आज़ादी को रूप छब्बीस जनवरी को दिया गया। हमारे देश की आज़ादी किसी भी एक व्यक्ति के कारण नहीं हुई। हमारे देश की आज़ादी महान पुरुषों जैसे भगत सिंह, महात्मा गांधी आदि के बलिदानों का परिणाम है। देशभक्त अपने देश को गुलामी की जंजीरों से बंधा ना देख सके और अपने देश को आज़ाद कराने के लिए अपने प्राण तक त्याग दिए। उनके बलिदानों के कारण अंग्रेज़ों को अपने घुटने टेकने पड़े और उन्होंने भारत को आज़ाद कर दिया। गणतंत्र दिवस के दिन हम इन महान पुरुषों के बलिदान को याद करते हैं और प्रेरणा लेते हैं कि हम भी इन्हीं महान पुरुषों की तरह अपने देश के लिए अपने प्राण त्याग देंगे। उसकी आन, मान और शान की रक्षा के लिए हर समय तत्पर रहेंगे और दोबारा कभी अपने देश को गुलामी की जंजीरों में बंधे नहीं देंगे। हम सबको इन देशभक्तों से प्रेरणा लेनी चाहिए। चलो फिर से खुद को जगाते हैं, चलो फिर से खुद को जगाते हैं, अनुशासन का डंडा फिर घुमाते हैं। सुनहरा रंग है गणतंत्र का शहीदों के लहू से, सुनहरा रंग है गणतंत्र का शहीदों के लहू से। ऐसे शहीदों को हम सब सर झुकाते हैं, ऐसे शहीदों को हम सब सर झुकाते हैं। जय हिंद, जय भारत, जय हिंद, जय भारत।
मेरे वतन ऐ वतन आबाद रहे तू आबाद रहे तू।